बाके बिहारी लाल कीजे आज हम सब बिहारी जी के दर्शन का आनंद लेंगे एवं साथ में बिहारी जी के आरती के बहुत ही अध्वुत दर्शन करेंगे तुँ चलिए चलते हैं बिहारी जी के दर्शन करने कुझ बिहारी श्री हर्दा सबसे पहले हम बिहारी जी की धेरी के दर्शन करेंगे और धेरी पर ढोग लगा कर बिहारी जी का अशिर्वात प्राप्त करेंगे कुंज बिहारी श्री हर्दा, श्यामा पियारी कुंज बिहारी जैजै श्री हर्दास दुलार अब आप सभी बहरी जी की पोशाक के दर्शन करें आज बहरी जी ने सफेद कलर की पोशाक धारण करी थी सफेद पोशाक में बहरी जी ऐसी जग मगा रहे थे कि भक्तों की नजर उनसे हटी नहीं रही थी क्यूँकि बहरी जी इतने सुन्दर लग रहे थे इतने मनमोहित लग रहे थे अब आप सभी बहरी जी के श्रिंगार के दर्शन करें आज बहरी जी ने यही श्रिंगार सफेद पोशाक के सँधारण कर अपने सबे वक्तों को बहुत ही अद्बुत दर्शन दिये थे ये बिहरी जी के टिपारे, कटारे और कुंडल और चंद्रिकाएं हैं आप सभी इनके दर्शन करें कुंज बिहारी श्री हरदास श्यामा प्यारी कुंज बिहारी जैजै श्री हरदास दुलारी अब आप सभी बिहारी जी की आरती के दर्शन करें मूर मुकटकट काचनी कर मुरली उर माल यह इबानिक मो मन बसो सदा बिहारी लाल पाग बनी पटका बनो वनो लाल को भेश जै जै कुझ बिहारी लाल की दोरी आरतिलेश बाके बिहारी लाल कीजे कुंज बिहारी श्री हरदास एक भक्त बिहारी जी की आर्दी को दिखते होई कह रहा है हरे कृष्ण सदा कहते कहते मन चाहे जहां वहां जूमा करूं मदुमोहन रूप कापी करके उसमें अनमत हो जूमा करूं अतिसुन्दर वेश ब्रजेश तेरा रमा रोम ही रोम में रूमा करूं मन मंदिर में बिठला के तुझे पग तेरी निरंतर जूमा करूं आर्दी के बाद बिहारी जी मंदिर में सभी भक्तों के ऊपर अमरिद वर्षा होती है अम्रिद वर्षा का ये जल बहुत ही अमूल्य होता है क्योंकि इस जल से बिहारी जी की आरती के बाद नजर उतारी जाती है इसलिए ये जल किसी अम्रिद से कम नहीं होता आप सभी इस जल को मांसिक रूप से ग्रहन करें कुंज बिहारी श्री हर्दा अब आप सभी बिहारी जी की आरती के धर्शन करें इवं साथ में बिहारी जी की आरती ग्रहन करें और बिहारी जी से अपनी सुक सम्रिद्धी की प्रात्ना करें बिहारी जी आप सभी पर अपनी क्रपा बनाए रखें और आपके घर में सुक शांती बनाए रखें प्रिहारी श्रीहारी